ये जो एक अभीरत साधना चली है, एक यग्य चला है, अब से कुछ दिर पहले मुझे भी आहुती डालने का सौभाग्य मिला है। अभी आचारे जी बता रहे थे, ये मेरा सौभाग्य है, कि इस पवित्र धर्टी पर महरशी दायानन सरस्वती जी ने जन्मलिया, उस धर्टी पर मुझे भी जन्मलियने का सौभाग्य मिला। उस मिट्टी से मिले समस्कार, उस मिट्टी से मिली प्रिर्णा, आज मुझे भी महरशी दायानन सरस्वती के आदर्शों के प्रती आकर्शित करती रहती है। मैं स्वामी दायानन जी के चर्णों में स्रद्धा पुर्वक नमन करता हूँ। और आप सभी को रदय से अनेक अनेक शुबकामनाई देता हूँ। सात्यों जे महरशी दायानन जी का जन्म हुआ था। तब देश सद्यों की गुलामी से कमजोर पड़कर अपनी आभा, अपना तेश, अपना आत्म विश्वास, सब कुछ खोता चला जा रहा था। प्रति पल हमारे संसकारों को, हमारे आदर्शों को, हमारे मुल्यों को चूर चूर करने की लाखों कोशी से होती रहती थे। जब किसी समाज में गुलामी की हीन भावना गर कर जाती हैं, तो आध्यात्म और आस्ता की जगह आडंबर आना स्वाभाविक हो जाता है। मनुष्य के भी जीवन में देखते हैं, जो आत्म विश्वास हीन होता है, वो आडंबर के बरों से जीने की कोशिश करता है। ऐसी परिस्तिती में महर्ची दायनंजी ने आगया कर वेदों के बोध को समाज जीवन में पुनर जिवित किया। उन्होंने समाज को दिशा दी, अपने तर्कों से ये सिद्ध किया। हम उनके वास्तविक स्वरूप को भूल गए हैं और विकृतियों से भर गए हैं। आप कल्पना करिए, एक ऐसे समय में जब हमारे ही वेदों के विदेशी भाष्यों को, विदेशी नेरेटिव को गड़ने की कोशिश की जा रही थी। उन नकली व्याख्याओं के आधार पर हमें नीचा दिखाने की, हमारे इतिहास को परंपरा को ब्रश्ट करने के अनेक विद प्रयास चलते थे। तब महरसी दयानन जी के ये प्रयास एक बहुत बड़ी संजीमनी के रुपे, एक जड़िबुटी के रुपे, समाज में एक नई प्राणश्रिक्ति मन करके आ गएगे। महरसी जी ने सामाजिक बेदभाव, उंच नीच, छुवा छूत, ऐसी समाज में घर कर गई, अनेक विकृतिया, अनेक बुराईयों के खिलाप, एक सशक्त अभियान चलाया। अब कल्पना कीजिए। आज भी समाज की किसी बुराई की तरफ कुछ कहना है। अगर मैं भी कभी कहता हूँ, कि भै कर्तव्य पत्थ पर चलना ही होगा। तो कुछ लोग मुझे डानते हैं, कि आप कर्तव्य की बात करते हो, अधिकार की बात नहीं करते हो। अगर 21 सदी में मेरा यहाल है, तो डेड़ सो कौने 200 साल पहले महर सीजी को समाज को रास्ता दिखाने में कितनी दिक्कत आई होगी। जिन बुराईयों का ठिक्रा धर्म के उपर फोड़ा जाता था, स्वामी जी ने उन्हें धर्म के ही प्रकाश से दूर किया। और मात्मा गांदी जी ने एक बहुत बड़ी बात बताई थी, और बड़े गर्वा के साथ बताई थी, मात्मा गांदी जी ने कहा था, कि हमारे समाज को स्वामी दायानंजी की बहुत सारी देन है, लेकिन उन्द में अस्पुर्शता के विरुद्ध गोशना सबसे बड़ी देन है। महिलाओं को लेकर भी समाज में जो रूधियां पनब गई थी, महर्शिदानंजी उनके खिलाब भी एक तारकिक और प्रभावी आवाज बन करके उबरे। महर्शिजी ने महिलाओं के खिलाब भेद भाव का खंडन किया। महिला सिक्षा का अभियान शुरू किया। और ये बातें देड़ सो पोने दो सो साल पहले की है। आज भी कई समाज ऐसे हैं जहां बेटियों को सिक्षा और सम्मान से बंचित रहने के लिए मजबूर करते हैं। स्वामी दयान जी ने ये बिगुल तप्फु का था। जब पस्टी में देशों में भी महिलाओं के लिए समान अधिकार दूर की बात थी। भाई और भेनों उस कालखंड में स्वामी दयानन सरस्वती जी का पदारपां पूरे यूग की चुनोतियों के सामने उनका उठकर के खड़े हो जाना यह असामान्य था किसी भी रोप में वो सामान्य नहीं था। इसलिए राष्ट्र की यात्रा में उनकी जीवंत उपस्तिती आर्य समार के डेड़ सो साल होते हो महर्शी जी के दो सो साल होते हो और इतना बड़ा जनसागर शिर्फ यहां नहीं दुनिया भर में आज इस समारों में जुड़ा हुआ है इस से बड़ा जीवन की उचाई क्या हो सकती है जीवन जिस प्रकार से दोड़ रहा है नुत्यू के दो साल के बाद भी जिन्दा रहना असंबव होता है दो सो साल के बावजुद भी आज महर्शी जी हमारे बीच में और इसलिए आज जब भारत आजहादी का अमरित काल मना रहा है तो महर्शी दैनंजी की दो सोवी जन्म जैन्ती एक पुन्य प्रेणा लेकर आई है